प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र और SAIL बोकारो इस्पात संयंत्र में SAIL विजन स्टेटमेंट सर्वेक्षण लाइव हुआ। SAIL के नए विजन स्टेटमेंट बनाने में प्रत्येक कर्मचारी की भागीदारी अपेक्षित। आरपीएल प्रशिक्षण के अंतर्गत बेयरिंग मेंटेनेंस पर 35 ठेका कर्मचारी प्रशिक्षित। और SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र द्वारा लाठीकट्टा ब्लॉक में सिनर्जी लोक सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन, बोलानी नृत्य मंडली चैंपियन। अब समाचार विस्तार से। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र RSP SAIL Bokaro इस्पात संयंत्र बीएसएल और संबंधित इकाइयों के लिए SAIL दिग्दृष्टि उक्ति विजन स्टेटमेंट सर्वेक्षण की शुरुआत बोकारो इस्पात संयंत्र के अतिरिक्त प्रभार के साथ Rourkela इस्पात संयंत्र के निदेशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने गो लाइव कर किया। 18 नवंबर 2023 को मंथन सम्मेलन कक्ष में आयोजित एक शानदार समारोह में कार्यपालक निदेशक वर्क श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री पी के साहू, कार्यपालक निदेशक सामग्री प्रबंधन श्री सोमनाथ त्रिपाठी, कार्यपालक निदेशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवा डॉक्टर बी के होता, कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री तरुण मिश्रा, कार्यपालक निदेशक खान श्री आलोक वर्मा, कार्यपालक निदेशक वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया, कई मुख्य महाप्रबंधक इस अवसर पर उपस्थित थे, जबकि BSL SAIL refractory unit, SRU colliery, Odisha Khan समूह और झारखंड खान समूह के कार्यपालक निदेशक और वरिष्ठ अधिकारी वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बैठक में भाग लिए। निदेशक प्रभारी ने सर्वेक्षण प्रश्नावली लिंक का भी अनावरण किया और इसे उपयोगी बनाने के लिए सभी से इस व्यापक विशालकाय अभ्यास में भाग लेने का आग्रह किया। उल्लेखनीय है कि विजन स्टेटमेंट तैयार करने के लिए SAIL के प्रत्येक कर्मचारी के विचार एकत्रित करने की योजना बनाई जा रही है, जो कंपनी के भविष्य के रोड मैप को परिभाषित करेगा। तेजी से विकसित हो रहे व्यावसायिक परिदृश्य में विशेष अभियान के महत्व पर जोर देते हुए श्री भौमिक ने कहा, यह विजन ऊर्ध्वगामी बॉटम अप पद्धति के माध्यम से तैयार किया जाएगा, जिसमें प्रत्येक कर्मचारी की सक्रिय भागीदारी और इनपुट को महत्व भी दी जाएगी। श्री भौमिक ने दिशा तय करने, कर्मचारियों को प्रेरित करने, लक्ष्य और उद्देश्य निर्धारित करने, कर्मचारियों को प्रोत्साहित करने और प्रबंधन और कर्मचारियों दोनों के लिए दीर्घकालिक लक्ष्य स्थापित करने में विजन स्टेटमेंट की महत्वपूर्ण भूमिकाओं पर विचार विमर्श किया।
उन्होंने समाप्ति टिप्पणी करते हुए कहा कि आप में से प्रत्येक के पास मूल्यवान अंतर्दृष्टि और दृष्टिकोण है जो हमारी नई दिग्दर्शन को आकार देने में मदद करेगा। इससे पहले महाप्रबंधक व्यापार श्रेष्ठा श्री अनुबिंदा महांती ने विजन स्टेटमेंट के पुनर्लेखन, इसके महत्व, इतिहास, वांछित विशेषताओं और सर्वेक्षण के कार्यक्रम पर भी एक संक्षिप्त व्यवहारिक प्रस्तुति दी। RSP के मुख्य महाप्रबंधक कार्मिक एवं प्रशासन श्री बीरेंद्र कुल्लू ने अधिकतम कर्मचारी भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए RSP में अपनाई जा रही रणनीतियों के बारे में विचार व्यक्त किए। बीएसएल के महाप्रबंधक जनसंपर्क एवं संचार मुख्य श्री मणिकांत धाम ने इस प्रभावी बनाने के लिए बीएसएल में अपनाई जाने वाली रणनीतियों के बारे में बताते हुए एक समान प्रस्तुति पेश की। शुरुआत में मुख्य महाप्रबंधक एचआरडी सुश्री राजश्री बनर्जी ने अपने स्वागत भाषण में संक्षिप्त तौर पर पूरे अभ्यास की रूपरेखा प्रस्तुत की और इस अभियान में शामिल कोर टीम के सम्मिलित प्रयासों को रेखांकित किया। मुख्य महाप्रबंधक पीपीसी सुश्री सुनीता सिंह ने अंत में औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया। SAIL Rourkela इस्पात सेंटर RSP के विभिन्न क्षेत्रों में लगे 35 ठेका श्रमिकों को बेयरिंग मेंटेनेंस पर मानव संसाधन विकास केंद्र में आयोजित पूर्व शिक्षण की मान्यता आरपीएल प्रशिक्षण के तहत प्रशिक्षित किया गया। मुख्य महाप्रबंधक एचआरडी सुश्री राजश्री बनर्जी एवं मुख्य महाप्रबंधक डिजाइन एवं शॉप्स श्री रवि रंजन ने उद्घाटन सत्र की अध्यक्षता की। तकनीकी सत्रों में योग्यता आधारित प्रशिक्षक के नेतृत्व वाले प्रशिक्षण सत्र, पेशेवर विकास और कौशल बढ़ाने की गतिविधियां, भारतीय व्यवसायिक कौशल के अनुसार क्षमता का मूल्यांकन और कार्यस्थल में पेशेवर अभ्यास से सिद्धांत, कार्यस्थल पर लागू स्वास्थ्य और सुरक्षा अभ्यास पर प्रकाश डाला गया। बियरिंग मेंटेनेंस पर कार्य से संबंधित जैसे कि विभिन्न बियरिंग वर्गीकरण की पहचान करना और उनके हिस्सों की साफ सफाई प्रक्रियाओं को समझना, इंजीनियरिंग ड्राइविंग और इसके प्रतीकों को पहचानना और व्यवा-, व्याख्या करना सीखना, इसका उचित उपयोग, बियरिंग रखरखाव प्रक्रियाएं, निरीक्षण और निगरानी और समस्या निवारण पर ज्ञान प्रदान किया गया। इसका उद्देश्य प्रतिभागियों को सुरक्षा के प्रति जागरूकता बनाना और उन्हें दुर्घटनाओं से बचाने के लिए काम से संबंधित खतरों की पहचान करने के लिए तैयार करना और उन्हें मानक संचालन प्रक्रियाओं और कार्य मानदंडों से प्र-, परिचित कराना था। सत्र का संचालन भारतीय लौह एवं इस्पात क्षेत्र कौशल परिषद के विशेषज्ञों द्वारा किया गया। वरिष्ठ प्रबंधक एचआरडी श्री एल मरांडी ने सत्र का संचालन किया। विशेष रूप से RSP के एचआरडी केंद्र ने देश के कौशल आधार को मजबूत बनाने के लिए भारत के माननीय प्रधानमंत्री की परिकल्पना के अनुसार कौशल भारत मिशन के तहत आईआईएसएसएससी द्वारा निर्धारित दिशा निर्देशकों के अनुरूप उम्मीदवारों को प्रशिक्षण देने की एक परियोजना शुरू की है।
SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र RSP के सीएसआर विभाग द्वारा 17 नवंबर को सोना पर्वत बांध टोला गांव में आयोजित सिनर्जी लोक सांस्कृतिक महोत्सव की जोनल स्तरीय प्रतियोगिता में लाठीकटा ब्लॉक के विभिन्न गांवों के 30 नृत्य दलों ने उत्साहपूर्वक भाग लिया। RSP के मुख्य महाप्रबंधक एस एस दो श्री टी पी शिवशंकर समापन समारोह के मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे, जबकि मुख्य महाप्रबंधक नगर प्रशासन एवं सीएसआर श्री पी के स्वाई समारोह के सम्मानित अतिथि थे। इस अवसर पर महाप्रबंधक सीएसआर सुश्री मुनमुन मित्रा, सहायक महाप्रबंधक सीएसआर श्री टी बी टोपो, सहायक महाप्रबंधक सीएसआर श्री ए एन पति, उप प्रबंधक सीएसआर सुश्री ऋचा सुधीराम, सरपंच जल्दा सुश्री गीता ओराव, सरपंच सुढ़ी सुश्री अरुणा ईरानी किसान, सीएसआर के अन्य अधिकारी, एच एस एच जी ग्रुप के सदस्य और गांव के बुजुर्ग भी उपस्थित थे। इस अवसर पर बोलते हुए श्री शिवशंकर ने विजेताओं के साथ साथ कार्यक्रम के प्रतिभागियों को भी बधाई दी और क्षेत्र की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने के लिए RSP के सीएसआर विभाग के प्रयासों की सराहना की। गणमान्यों ने नृत्य प्रतियोगिताओं के विजेताओं को प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरस्कार प्रदान किए। बुलानी गांव का मां चला ग्रुप लाठीकट्टा ब्लॉक नृत्य महोत्सव का चैंपियन बनकर उभरा और दस हजार रुपए का नगद पुरस्कार और चैंपियन ट्रॉफी जीती। बटवारा गांव की अटका पढ़ा नृत्य मंडली ने दूसरा पुरस्कार जीता, जिसमें आठ हजार रुपए का नगद पुरस्कार और एक ट्रॉफी शामिल थी। तीसरा पुरस्कार कटु आटोला गांव के संस्थाल नृत्य दल को प्राप्त किया, जिसमें छह हजार रुपए का नगद पुरस्कार और एक ट्रॉफी प्रदान की गई। इस अवसर पर निर्णायकों को भी सम्मानित किया गया। शेष भाग लेने वाले प्रत्येक मंडली को ढाई हजार रुपए का सांत्वना पुरस्कार भी दिया गया। यह कार्यक्रम RSP के सीएसआर विभाग द्वारा सोना पर्वत बांटोला गांव के आदि धर्म स्वयं सहायता समूह के सहयोग से आयोजित किया गया था। सुश्री मुनमुन मित्रा ने सभा का स्वागत किया, जबकि टी बी टोपो ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया। वरिष्ठ फील्ड सहायक सीएसआर श्री बी एक्का ने कार्यक्रम का संचालन किया। इस कार्यक्रम का समन्वय RSP की सीएसआर टीम द्वारा किया गया। बड़ी संख्या में आसपास के क्षेत्रों से आए ग्रामीणों ने नृत्य महोत्सव का लुत्फ उठाया। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार समाप्त होते हैं। नमस्कार।